डार्लिंग मेरे को एक बात बताओ आप साधी से पहले तो बहुत मंदिर जाते थे अब क्यों नहीं जाते हो अब तुम्हें क्या हो गया अब तुमसे साधी हो गई और भगवान पर से भरोसा उठ गया आज मैंने तुम्हारे लिए इस्पेशल डिस बनाई है खाते गर्मी गायव कर देगी ऐसा क्या बनाया है तुमने यार नवरतन तेल के पकोड़े जानू तुम्हारे इन आलू के पराटों में आलू तो नजर ही नहीं आ रहे हैं चुप चाप ठालो कस्मीरी पुलाव में क्या कस्मीर नजर आता है सुनो जी आप बहुत बोले हैं आपको कोई भी बेकूब बना देता है सुरुआत तो तेरे बाप नहीं की थी सुनो जी हमारी पडोशन हर संड़े अपने पती के साथ बाहर गूमने जाती है पर क्या आपका भी लेके गए हैं मैंने तो उससे चार पांच बार पूचा है पर वो मना कर देती है जानू आज बाहर खाना खाएंगे ठीक है मैं दो मिनिट में रेड़ी होकर आती हूँ ठीक है मैं बाहर चटाई बिछाता हूँ डारलिंग सुनते हो जी मेरी उमर 48 साल होते हुए भी आपका एक दोस्त मेरे हुशन की तारीप करता है उस्मान भाई होगा आपने कैसे पहचाना उनको वो साला कबाड़ी है पुराना माल देखता है